तो हेलो गाइस, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए स्पेशल Tava broccoli. तो सबसे पहले हम तवे पर डालेंगे ऑयल थोड़ा सा और पनीर को शैलो फ्राई करेंगे। और ये जैसे कि ये थोड़े हो जाएंगे हम इसको हटा लेंगे। और उसी तवे पर थोड़ा सा बटर वाला, अमूल का बटर मिलता है ये गार्लिक वाला, फुल गार्लिक फ्लेवर में, वो डालेंगे और थोड़ा सा तेल डालेंगे और अलग से चार पांच कलियाँ लहसुन की कूट कर वो डालेंगे। और इसको जब तक ब्राउन नहीं हो जाती इसको फ्राई करना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे उबली हुई broccoli. Broccoli आपने बॉईल करके ही डालनी है और बॉईल करने के बाद इसको थोड़ा सा चलाकर, अ, रख देंगे और फिर इसमें थोड़ा सा, थोड़ी पाँच मिनट बाद उसमें नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसमें मैंने चिली फ्लेक्स डाली हैं, ऑरिगेनो डाला है और उसको फिर अच्छे से हम मिक्सअप करेंगे। मिक्सअप करने के बाद देखिए, मिक्स करने के बाद इसको हमने ढक कर दो तीन मिनट के लिए छोड़ दिया। Then उसके बाद हमने इसके अंदर डाली है पनीर। पनीर डालने के बाद इसके अंदर हमने, इसके ऊपर ही हमने रखी है चीज़ की स्लाइस। चीज़ की स्लाइस, अ, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको चीज़ स्लाइस नहीं डालनी तो आप इसके ऊपर चेडर चीज़ या फिर मोज़रेला चीज़ वो वगैरह डाल सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। बट मैंने यहाँ पर चीज़ स्लाइस डाली थी। और इसके बाद देखिए ये वैसे ही इतनी यमी लग रही है, दिल कर रहा था उठा के वैसे ही खा ले। बट फिर मैंने इसके ऊपर डाली है काली मिर्च पाउडर कूट के। गाइस जो फ्रेश चीज़ का मतलब टेस्ट आता है ना, वो ऑलरेडी मतलब जो बाज़ार से मिलती हैं उनसे उनका नहीं आता। तो मैं क्या करती हूँ, काली मिर्चों को मैंने उसी टाइम इंस्टेंट कूटती हूँ जब भी मुझे यूज़ करनी होती है और वो डालती हूँ। तो वो डाला, उसका बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आता है काली मिर्चों का। और फिर उसको अच्छे से मिक्स करके फिर से रख दिया। ये देखिए हमारी broccoli तैयार है। और इसके ऊपर मेरे हस्बैंड को चीज़ ज़्यादा पसंद है तो मैंने एक चीज़ की स्लाइस रखी और उसको पाँच मिनट के लिए उसी स्टीम में होने के लिए रखा। और ये देखिए कितनी टेस्टी, बहुत ज़्यादा यमी बनी। तो गाइस प्लीज़ इसको एक बार ट्राई ज़रूर करिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो bye bye, tata, enjoy my video.